आप देख रहे हैं वीज संसार और दोस्तों आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि सपने में दात गिरते हुए देखने का क्या आर्थ होता है। हम खसते हैं तो दातों की साहिता से ही। यही नहीं हम जो साफ साफ अपने शब्दों को बोल पाते हैं वह भी दातों की मदद से ही। यह तो हम सभी जानते हैं कि हमारे दात एक ना एक दिन जरूर से गिर जाने हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि सपनों में दातों को गिरते हुए देखने का आखिर क्या मतलग होता है दोस्तों आईए बात करते हैं सपनों में दातों के गिरते हुए देखने का अगर आपको सपना आता है जिसमें आप अपने दातों को तूटकर गिरते हुए देखते हैं तो फिर यह सपना किस और संकीत करता है क्या इसका कोई सकारात्मक्य तूटक गिर्थे हुए देखना एक शुम सुपन नहीं माना गया है जान लेकि यह सबना ऐसा है जिसमें कस्ट उस व्यक्ति को नहीं होगा जिसने यह सबना देखा है बलकि सपने को देखने के बाद ऐसी स्थिती बनती है कि व्यक्ति की रिष्टदार और परिजनों को कश्च हो सकता है हाला कि इसका प्रभाव नकारत्मक या सकारत्मक है या व्यक्ति विशेश के उपर निरबर करेगा यही नहीं कहते हैं कि दातों का गिरते हूँ देखना अपने भाई और बहन पर आने वाली मुसीबतों का संकेत देता है इसलिए ऐसे सपने आने पर साबदान हो जाना चाहिए खास करके अपने भाई बहनों को सचेत कर देना चाहिए ताकि वह जादर से जादा खयाल रख सकें दोस्तो जैसा कि इस वीडियो में आपने देखा कि सपनों में अगर दाग गिरते हैं तो उसका क्या आर्थ होता है तो उमीद करते हैं अगर आप भी आगे से ऐसा कोई सपना देखते हैं तो आप जरूर से अपने रिष्टेदारों को सचेत कर देंगे और खुझ भी सचेत हो जाएगे दोस्तों आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा हम जल्दी लोटेंगे कि नए और रुमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद